गुणिवनें नवस्कार सु स्वागतम मैं हूँ अनोगा अंकित और एक पार फे संडे यानि की स्पोर्ट्स की हफते भर की सारी खबरें वो तो मैं देता हूँ साथ मैं आपको मैचेस के बारे में भी बसाता हूँ तो सबसे पहले सबी को वोमेंस डे की हारदिक शुब कामना है जितनी भी वोमेंस जिन्होंने मेरी लाइफ में इंपक्ट शोड़ा उनको भी शुक्रिया और आप जो वहाँ हैं जो मुझे सुन रही हैं उनको भी और जिनका मेरे से कोई लिना देना नहीं है उनको भी क्योंक वूमिन है तो मैं है क्योंकि मैंन के आगे ही वू लगता है चलिए इसी बात पर इस हफ़ते की अगर बात करें तो इतना हैटिक वीक है ये स्पोर्ट के लिहाज से कि मैं आपको क्या बताऊं मतलब नॉर्मल जो होते हैं मतलब मैच्चेस वो तो होते होते हैं एक खुशी की खबर आज आपको सुनने को मिली होगी कि हमने फाइनली वूमेंस ने 364 दिन के बाद सौट अफरीका के साथ लगनों के मैदान पर मैच्च खिला यानि की मेरे पड़ोस में इसके अलावा अगर आप आज के दिन की बात करें तो अगर इंडिया इंगलाइन का जो टेस्स मैच है वो खतम ना हुआ होता एक इनिंग से तो आज चौथा पांचवा एक मैच हो रहा होता देखिए चौथा या चौथा मैच हो रहा होता हाँ पहला मैच सुबह साड़े चारवे शुरू हुआ ऑस्ट्रेलिया वर्सिस न्यूजिलैंड टी ट्विंटी जो क एक एक तरह से डिसाइडर था इसके लावा एक तरफा मैच नहीं एक कॉंसलेशन मैच था न्यूजिलैंड के लिए जीतना जो की बाद में हुआ अंग्लैंड के साथ फिर हमने उसी बीच देखा इंडिया वैसे साथ अफरीका वूमेंस का भी मैच और हम इंडिया इंग्ल जो है वो कमाल की चीज इस हफ़ते तो मुझे मिली इसके अलावा एक मैच और जी हाँ जी रोड सेफटी टूनमेट और सेवाग ने तो कसम से कहरी ढ़ा दिया उस मैच में फिप्टी विमारी चौके च्छके विमारे तो एक वो भी मैच चल रहा है और आने वाले टाइम मै मैचेस की बार होने वाली है एशेज है इस साल तो जुलाई में हम भी देखने को मिलेगा तो मतलब इस हफ़ते कमाल कमाल और आपको एक और सिस मैच बताएं वेस्टरं डीज वरसे श्री लंका ये भी चल रहा है और इसमें तो भाई गिप्स युबराज के साथ अपने ना वेस्टन डीज में इंडिया वहां भी इंडिया यहां भी इसके लावा वूमेंस खेल भी रही हैं इंडिया ने जो है कौलिफाय कर लिया है टेस्ट चेंपेंशिप के लिए न्यूजी लैंड के खिलाफ वो लॉड्स में खेलेगा तो इतना कुछ यार मेरे पास इधर केक पेश्ट्री गुलाब जामुन रजगुल्ले कुछ रखो भाई इतना कुछ मीठा हुआ है फाइनली इतना कुछ अच्छा स्पोर्ट्स में देखने को मिला है वैसे तो देश में बाकी कुछ अच्छा नहीं चला पेट्रॉल भढ़ रहा है वर उन सब की बात नहीं करेंग तो चलिए हम बढ़ते हैं वापिस अब मैचेस की तरफ खबरे तो यह मैने आपको दे दी अब सीधे मैच पर चलते हैं और मैच में हमको देखना है सौट अफरी का जो लीग है उसके बचे हुए दो मैचेस उसके बाद हम चलेंगे पाकिस्तान सूपर लीग पे जहां पर यह यहはं पर भी कार्ड हुआ है पता है यह क्या हुआ है वाह पर वहाँ पर कोविड का प्रॉबलम हुआ एक प्रॉबलम और रशी संटेनर के साथ भी हुआ बट के संटेनर बज गए अगला मैच के लाविंगी उन्नोंने कमाल बट नहीं होत कर पाये तो चलिए इन सब को अफसाइड करते हैं बचे हुए दो मैचेस एक प्ले आफ का और एक फाइनल का मैच इस पर नज़र डालते हैं सीधे सीधे और ये लॉइन्स और वारियर्स के बीच मैच खेला गया था प्ले आफस का जिसके बारे में मुझे आपको बताना है वारियर्स ने बनाए 141 विक और ये बहुत अच्छा खेले हैं पिछले सीजन में मुझे ने कमाल किया है च्छे रण जो है एक्स्ट्रा यहां पर लॉइन्स ने दिये हैं बात करते हैं अगर बस बालिंग की तो स्काई बालर्स ने एक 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 विकिट निकाला है बट इन में बेस्ट अगर मुझे लेन बात करते हैं पावल पावर प्ले की तो पचास न बनाए ठीक है पावल प्ले में पचास न बढ़िया है बट इस हिसाफ से 141 रन प्ले आफ में जब आपको फाइनल में जाना है तो एक कमपेटिटिव स्कोर नहीं है इससे कहीं जादा स्कोर 180 190 के पास जो है तो एक लिए इस में ज्यादा मेहनत तो करनी नहीं थी बट किसी का सयोग चाहिए तो और तालीस रन कि शांदर पाई 37 बाल में एक चोवे दो चको के साथ कप्तान ने कप्तान ही पारी खेली अपने कंदों पर कहा मैं अपनी टीम को फाइनल में लेकर जाओंगा अब बुवामा न और ये जो है नाबे इनका नाम है मैंडेटरी में इन्होंने बनाए पांच रन कम 42 बट मैंच जीता क्योंकि स्कोर जादा नहीं था चलिए फाइनली इस टूनरमेंट के फाइनल मैच की तरफ हम रुक करेंगे मैं देख लेता हूं कि कहीं कोई फैक्ट मुझे अब नजर आ नहीं है क्योंकि इससे ज्यादा चिलाने की कोई फाइदा नहीं और यह फाइनल का स्कोर देख के मुझे ऐसा लग रहा है जो करने का अच्छा हुआ हमारे पैसे बज़गा है हमने इतना चोटा टूनरमेंट कर आया बड़ा गराते तो यह तो हमारा पैसा खराब कर देते ह आप जब खेल रहे हैं तो एटलिस्ट दो सो रन दो सो ना भी बनाए तो एक सो असी दो बनाए है बट यहां डॉल्फिन एक सो साथ पर साथ पूरे और खेल के फाइनल का पूरा मजा इन्होंने खराब कर देते हैं इतना हमको क्यों दढ़ाया पिद्दी कर आई अब मैं इ एकस्टरा जो मिले इनको छए मिले बॉलिंग देखते हैं किसकी शांदा रही किसने फाइनल को फाइनल की तरीके से कहलने की कोश्चित की चार ओवर बारान देखर तीन के निकाले हैं रबाड़ा ने अब यह रबाड़ा होंगे तो सामने ले टीम का कहबाबा होना ही होना मैंडरी में इन्हों बनाए हैं मात्र 20 अरन बात करें लॉइंस की तो उन्हें का देखिए अब इन्हों ने हमको सताया है तो हम इनको सताएंगे तो हम इतनी जल्दी तुमें घर जाने दिनी देंगे तो उन्यसोवर तक उन्होंने खेला है विकेंड 6 हैहने हैं 108 अच्छी बात है महनें又 इन्होंếnे से लॉइंस ने ये टूनामेंट अपनी जोली में कर लिया चलिए वड़ते हैं हम पाकिस्तान सूपर लीग की तरफ ये इस टूनामेंट जो है अबेंडेंड हो चुका है जी हाँ जी अबेंडेंड हो चुका है मैं आपको बता देता हूँ फिर भी मुझे कहां से आपनों के लिए जानकारी बटोरनी है मैं वो जानकारी आपको दूसरे मैच से देनी है उसके बाद की जो मैच अबेंडेंड हुए है उस पर भी मैं आपकी पूरी जानकारी दे दूँगा चलिए बात करते हैं ये इसलामाबाद यूनाइटे वे इस तब पेशावर जिल्मी की फैक्ट पर नजर करते हैं फिर चलते हैं आपके मैच पर तो मगर मुझे एक चीज़ पिछली बार तो चलो मजबूरी थी कि वह या कोरोना आगया था आधा टूनिमेंट अभी आधा टूनिमेंट बाद में इन्होंने अब कहा नहीं अब की बार तोड़ा जानबूश करते हैं आराम मिलना चाहिए इससे कौन लगा तरक के लेगा जो चलिए कुछ अच्छा हुआ है उसके बाद तो सब खराब हुआ है तीन रंदान के मिले हैं बैस्ट बॉलिंग की बात करें चारों में 17 ने कर चार विकेट रियाज ने लिए हैं मेंडरी में इन्होंने बनाए हैं 47 रन बात करते हैं पेशावर जिल्मी की तो 112 बना लिए व हुए दो चकों के साथ और यह टॉम की है बात कर लें एक्सटा तो दो मिलें बालिंग में क्या ही खास हमाफ होता है विक जो है वो चारों में 14 ने का दो विकेट है हसन अली मंडरी में इन बनाए 28 रन तो इस तरीके से मैच यह ओवर होता है बढ़ते हैं अगले दिन की तर को बचा करके 186 बना लिए पूरे 20 ओवर में कराची किंग्स ने इसमें हाइस्ट है चौसर रन की पारी 39 बाल में पांच चोवे चार्श च्छे चकों के साथ शरजील खान की तेरा रन दान के मिले हैं तकरीवन दो ओवर यह तो ना इनसाफी है सरी बहुत गलत बात है बट इसमें वाइट कितनी है यह ज़रूरी है ग्यारा वाइट देखा पूरे दो ओवर लगभग दो ओवर लगभग क्या पूरे यह बेस्ट बॉलिंग के बात करें शाहीन अफ्रीदी ने चारों में 27 संदेकर तीन विकेट निकाले हैं मेंडरी में इन्होंने बनाए हैं कि बात करें तिरासी रंग शांदरपारी चाउवन बाल में 8 4 4 चाड़ चार्चा को के साथ फकरान जमान की है एक्स्टरा में जानिकी सिर्फ तीनर मिले हैं जो कि बहुत अच्छी बात है बहुत डिस्टिपिल्न वाली बॉलिंग है अब बॉलिंग की बात करें तो मुझे तीन जो है वो बॉलर एक दो तीन ने विकेट निकालें एक रन आउट हुआ है तो ठीक है अगर हम और एवरेच के हिसाब से एकॉनमी के साथ से मैं अगर देखूं तो मुझे नजर आ रहे हैं चार ओवर एक मीडिन चौटिस रन देने वाले मुहमद आमिर जिहां इन्हों ने शांदार गिंद बाजी किये मैनु में इन्हों बनाए हैं 46 बढ़ते हैं बढ़ते क्या है बस इसके बाद तो मैच खराब होगा इनक दोबारा करानी कि शायद मुझे लग रहा है कोशिश की गई बट फिर भी नहीं हो पाया इसके बाद फिर अगला नहीं पहला एक तारिक को था इसलामाज यूनाइटर को उसको दोबारा मैच इनको इन्होंने कराया है और अगले दिन कराया है तो चलिए इस मैच पर और पूरे खेले यह सुनकर बड़ी खुशी मिलती को और पूरे खेले हैं एक तालिस बाल में चोवन रन तीन चोवन चार्चकों के साथ सर्फराज कप्तान विकेट कीपर ने जो बाईया जो है कप्तानी पारी खेली है एक्स्ट्रा में इनको 16 रन मिले हैं जिसमें से बात करते हैं यह बात करें तो एक तालिस रे बनाए हैं बात करते हैं इस्लामाबाद युनाइटिड की तो 157 मना लिए चार्विकेट खोकर 17 ओवर में मैंच जीत लिए हाइस 56 रन की पारी 33 बालों में आठ चोवे दो चालिंग के साथ चोकि स्टरलिंग की है एक्स्रा इनको मिले हैं ज्य वाइड देखते हैं जिसमें हैं पाँच यानि कि पूरा एक औवर एक्स्रा इनको मिला है बालिंग की बात कर लेते हैं तो है चार औवर में अन्तिस अंधेखर के दो विकिट और ये जहिद महमुद की शानदार गेंदबाजी है 76 रन पावर प्ले में बनाएं जो कि कमाल है और इसका पूरा श्रेप पॉल स्टरलिंग हो जाता है वो ओपनिंग करते हैं और की भी है इन्होंने इस मैच में चलिए तो ये मैच जो एमेंडेंट हो था एक को दो को कराया गया अब इसके बाद तीन तारीक को दो मैच खेले गए है और जो चार तारीक को जो मैच हुआ वो एमेंडेंट हो चुका है इसके बाद कर शिडूल गायब कर दिया गया है तो दो आखरी मैचेस आपको बताते हैं याद रखिएगा तो कि हम बहुत आगे निकल जाएंगे अब जब ये टूनामेंट जब वापर शुरू होगा क्या पता फिर अक्टूबर नवंबर में खेला जाए चली जो इसके बाद बात करते हैं हम कराची किंग्स वरसे पेशावर जिल्मी के इस मैच की पेशावर ने आधी टीम खोई पूरे ओवर्स में और स्कोर बनाया है 188 रन हाइस्ट कि अगर आप मुझे से बात करेंगे तो 58 रन की शांदर पारी 40 बाल में 64 एक शको के साथ और ये बोपारा की और वो भी नौट आउट रहा है इसके बाफ़ूर वो ये बता रहे हैं कि आप मुझे आई पिल के ड्राफ में क्यों नहीं रखते हैं ये बहुत अलब बात है 16 रन दान के मिले हैं जिसमें 14 वाइट है यानि कि दो ओवर एक्स्ट्रा आपने इनको दे दिये हैं ये आपको खामयाता है लिए तीन गने शेष रहते हुए तो इसके इनकों को परक पड़ता नहीं है क्योंकि इनके पास है बावा राजन साहब जो की नौट आउट रहे 47 बाल खेली छेच हुए तीन चकों के साथ 77 बना के टीम के नईयाब पाल लगा दी और 11 रहन इनको भी दान के मिले है जिसमें 9 वाइड मिली है यानि की देड़ ओवर एक्स्ट्रा मिला है बेस्ट बॉलिंग की बात करेंगे अगर हम तो चार और नहीं एक तालिस रन दिये हैं दो विकर निकाले हैं और यह है शाकिब महमूद जी अपाव प्ले की बात करने तो 37 सन इन्होंने बनाया है बात करते हैं आकरी मैच की अबेंडन्ट मैच जो चार तारीक को वह है लाहूर कलंडरस विसस इसलावाबाद यॉनाइटेड हम बात करेंगे तीन तारीक को हुए आकरी मैच की तो चलिए इस पर बात करते हैं तो भाईया जी ऐसा है यह मैच जो है क्वेटा ग्लाडियेटर विसस मुल्तान के सुल्तान के बीच खेला गया क्वेटा ग्लाडियेटर ने बनाए 176 विकेट कोई साथ ओवर पूरे खेले हैं नर्par लाद के वाल झाले में इसाथ होई थोछ उथे ठीक जूर। fry मोझे यह मॉलने होई रहते हैं just एक्सटा जो है टीन ऑलिए तो जजादा झाल है तो लाकबाई में हो जाते हैं और बात करते हैं अगर बालिंग की तौ है चार ओवर में चवालिस रन देगा तीन विकेट तो आपने तीन ने लिया बट इतने ज्यादा रन यह भाई साब है धानी साहा धानी आपकी शानी में थोड़ी से रन ज्यादा चले गए हैं इनको कम करिए इन्हों ने में बनाए हैं पच्पन रन और यह ऐसा नहीं चल पाए जूम कर रहें कमेंट करके बता सकते हैं मुलतान के सुल्तान ने बनाए है उनीच जिसम्राइब उवर में 14 वर फूरी टीम खातम होगई वह बहुत ज्यादा बना दिया आपने हमने रण आपको एक्स्ट्रम में भी कम दिया थें फिर भी आपने बहुत ज्यादा बना दिय ने हमको नहीं खेलना ऐसा नहीं चल पाएगा बट ओपनर इन से इतर थे कफ्तान थे कफ्तानी पारी खेलूंगा रिजवान साथ चाशड़ बनाये हैं पचास बॉल में साथ चोवे दो चकों के साथ तो यानि की ऑल नौल पूरी जिम्मेदारी निभाई है एक्स्ट्रा जो भी अगर मैं बात करूं तो दस वाइट है यानि की तकरीवन दो ओवर एक्स्ट्रा दे हैं जी हां जी बात करेंगे बालिंग की अगर तो विकेट पूरी टीम आल आउट हो गई तो यानिकी बालिंग शांदार होई है और शांदार बालिंग जो कियो चार और 21 का तीन के त तो मेरे ख्याल से दोनों के सेम ही है तीरपन इनके भी थे तीरपन इनके भी थे नहीं इनके पचपन थे तो दो रन की कमी से नुक्सान हो गया तो इस तरीके से ये टूनेमेंट आधा अधूरा हमको छोड़ना पड़ेगा कोविट के कारण अब हम चलेंगे अपने तूनेमेंट थोड़ा चोटा है तो नोस्ट रंज की अगर हम बात करेंगे तो वह मुझे नजर आ रहे हैं साथ मैचस में 255 वां इसके नीचे हैं साथ मैचस में 216 के साथ दोमामा वेंडेन साथ मैच 167 चैनल मैच 158 मिलर पाइटे पिटे पांच मैच में 154 पिटा ही बोल फितने हैं जाइवर 5 मैच मेच 45 जां कर पांच मैच में 162 जांडौ 5 मैच 154 एक सो पैटीस रंज 6 मैच में समच समस वैंडर रिस 5-25 और टाइन 5 मैच में общем तेस 145 पांच मैच में एलगर और कुर्गन गोर्जे लिंडे है में एक सो उननीस रंड कंफर्म मैं कर देता हूं आप लोगों के लिए जिहां जी जॉर्जे लिंडे हैं लास्ट जो है वो शेरल एंवी हैं छह मैच में 116 रंड मतलब 200 से 100 के बीच का ये पूरा लेखा जो का इनका रहा है बात करते हैं हाइस्ट स्कोर की तो वेंड टॉन डैर ने मारे हैं एक यासी रंड हाइस्ट 57 बॉल में स्ट्राइक रेट 142 का है और ये मारे हैं उनने वारियर्स के खिलाफ इसके बाद जोईबर ने 77 बॉल एक सट्राइ स्ट्राइक रेटे नहीं मारे ہے certified 59 बॉल में mall zược 757 की स्ट्राइक की एक नाइट्स के खिलाफ है 75 बनाए है 127 बॉल में 127 की स्ट्राइक रेट के साथ कोब्रा के खिलाफ और ये हैं Handrix इसके बाद पिठे ने बादटर बनाए है 54 बाद में 133 की strike rate से Dolphins के खिलाफ Warriors के खिलाफ 156 की strike rate से 21 ball में 64 बनाए है Vin Derne nे Zondo ने बनाए है 59 39 ball में 156 की strike rate से कोबरा के खिलाफ इसके लाब Kyggen ने बनाए है 58 run 56 ball में 103 की strike rate सिसाथ वॉरियर्थ के खिलाफ लास्ट नहीं है वॉरियर्थ के किलाफ 27 पयाइक सुपीस त्यूस वंड भेवेश झान बनाय है आए जॉए बर्ड ने विल्र ने चंपmist बनाय है इरतीस बॉल में 147-डी तक साथ लाइंस के खिलाफ 49 कर झिना आएसके 12 के स्ट्राइक रेट से नाइट के खिलाव वारियर्स के खिलाफ 140 बनाए हैं 37 बाल में 52 रन और यह हैं एर वे लुबू ने बनाए हैं 152 रन 38 बाल में 136 स्ट्राइक रेट से नाइट से खिलाव टाइटन एक ऐसी टीम है जिसके खिलाब एक मातर खिलाडी ने ठुकाई की है और वह 140 के स्ट्राइक रेट से 35 बाल में 49 रन मिलर ने की है और जोर्ज लिंडे का एक बार फिर नीचे नाम है दाम जैसा वैसा काम सौ 47 रन मनाएं 20 बाल में 240 से स्ट्राइक रेट से वरिसे खिलाब यह आपने रन थोड़े जाला बनाया तो आप सबसे उपर होते हैं बैस्ट बैटिंग आवरेज की बात करेंगे पूरी लिस्ट इसमें नहीं हम बताएंगे यह है केगन की दो मैचेस में 93 की आवरेज इनकी ब पांच मैच में 119 रन और 167 के स्ट्राइक रेट है नीचे बात कर लेता है सबसे डाउन ने तो लुबू की हैसमें पांच मैच में 124 की यह नाम आपका उपर आ रहा चाहिए आप अच्छा खेलते हैं पिछला परफॉर्मस भी पिछला आपका जो है जो टूनामेंट हो । हम जया जियान Director tookhy जायेगे सबसे उपर नाम है जूबर का दो फिप्टीज हैं इसके बाद चाहिए बात करें सब एकैक है प्त इस तो बात करते हैं मेंस्ट फोर्स इह बताते तो प्रफिटा हैं 10 10 20 Remo अılar Caleb ने मार रहा रहे हैं 17 13l फैज ten लुबू का नाम इसमें 12 हैं दस चौके जो हैं मुजानकर के खाते में हैं एरवे के खाते में हैं दस ही जो है वो क्लासन के हैं ये अच्छे खिलाडी हैं वगर आप से उमीद थोड़ी ज़्यादा लगाते हैं क्योंकि अगर आप इस लिस्ट में हैं चूंकि आप बाकी लिस्ट में नहीं हैं तो कम से कम यहीं रहे देते कुछ अच्छा से क्या टोनी ने भी दस हैं नौ चौके जो हैं वह बूवान के बले से यहां भी आप थोड़ा ऊपरा सकते हैं ज़ांड नौ है और नौ ही जो है वह वेंड जो है वी डरों डर के हैं ऑर फैक का नाम वीस लिस्ट में अहठी चौक एछिया आट चौके ल Crit ital में कर है इनके भी नाम है सिक्सस की बात करते हैं चुकि यह ठकावा टुनरमेंट चक्के भी ठकावी पड़े होंगे बहुत ज्यादा नहीं और इसका स्पूरा-पूरा है पिटे ने कहा चकों में उपर रहूंगा नौ चक्के नौ चक्के पूरे टुनरमेंट में कितना ठकाव यहां उपर हएं साथ पाच शक के जो है वो जौनकर के हैं रहन के हैं पांच पांच ही जो है वह गयाग मारे लाउन्री आउकर के चार चार हैं वन्हएन उएयरन के हैं 4 यहां पर भी आप नीचे हैं इसके बाद ट्रिस्टन के चार हैं और चार ही जो हैं वह नेगो नोगेपे के हैं यह लिस्ट बनाते हैं यहार चक्ये थोड़े ज्यादा माल लेते हैं और थीख है यार जल्दी बन गई का चाहिए है ऐसा कुछ होगा बात कर लेते हैं नैंटी सी कई नहीं नहीं तो कुछ नहीं था मोस्टी टी बात करते हैं यहां पर कुछ अच्छा दिखने को मिले हैं को मगाला का नाम है जिनके खाते में आए हैं तेरां लुंगी निगणी के खाते में दस विकेट दस विकेट नबे के रबाड़ा आप नीचे क्यों रहागा नौ विकेट आपने लिए सब चार विकेट का आप ने घाटा करवाया है फ्लाइनक नौ आठ महराज जॉर्ज अलिंडिया यहां भी है आठ साथ जो है वो हैंड्रिक्स फॉर्चून के साथ साथ ही विकेट जो हैं वो क्यूटनल के हैं विल्यम ने भी साथ विकेट निकाले हैं सिफ बॉंग ने साथ चैनले हैं नोटजे ने मंगुरू निकाले हैं मीगेल प्रादो है ना मिगेल प्रादो नाम है नहीं मिगल प्रादो नहीं रखेंगे बेस्ट बॉलिंग अवर्ज पूरी लेस ने बताएंगे नाबे का नाम है एसमें और 9 सा्थ सुन की एवरिज बेकार में बात करेंगे तो नॉट एकाना है चूबेसथजलब्स नॉट तल्यूच Candain Trika की एवरिज इसमें रबाड़ा का नाम कदर थार इवरिज नाम है रबाड़ा확ं रबाड़ा सरका नाम है निए सर रबाडा सर stump कैस्से होगा हम कैस्से होगा है रबाडा का नाम है उनका पर पांच वखेर निकाले हैं बीस तीस तरन देखर के साइए चार चार इस पर हम बात करते रहते हैं इसलिए पूरी बात नहीं करेंगे रबाड़ा का नाम सबसे नीचे है ताइस ने तीन यह आप पर शोभा नहीं जेता है फाइव विकेट में एक नाम मगाला का है हमको पता था बात करते हैं बेस्ट एकॉनमी की तो इसमें महराज महराज साबित हुए है इकॉनमी 4.54 की है जो की बहुत अच्छी है नीचे है हैं हंड्रिक्स जिनकी है 6.38 यह पूरी लिस्ट बता लेता है आपको क्या हम एकॉनमी ज़्यादा जोड नहीं देते हैं मुल्डर की है पांजाईशनोचारिस पांजात तर्पन की है इम्रान की दाहीर नहीं है बुजजा की Pशारिस लिस्टी वन जो है मैथ् 새 six Lienında साथ एक के साथ लंगि निगरी है इस पांच byव चैक्सब्रैन प्रिग्र valerows वह एंकि है । इसने 9 5 6 API जो है वह है रबाडा की एफने लिस्ट को हमें दुबारा से हम को देखना पड़े गा क्यों पता है इसा कारण यह कि इसमें Overs भी हैं, इसमें 24 Overs हैं मगाला के मुल्डर के हैं 5 Overs, विकेट भी हैं WIKेट पर हम बात नहीं करेंगे इमरान के है 17 उबर्फेक हैं बुज्जे ने तीन Overs भूर वीक हैं मैठ्वेजБ », क्रिस्स ओरिस्द मौरीस फिर हैं केला है सात ओवर फेक हैं च्छे द्रशम्लो एक शाखोने हैं और हम मगाले की बात कर रहे हैं तो उन्होंने 6 मैच महराज की 6 मैच ळीए हैं बात कर लेते हैं फ्रालेक की छे मैच 23 ओवर और पाँच जो नौट जे हैं वेंबर्ग 20 ओवर पाँच मैच में 6 जो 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 नाम बताया तो यह है पूरा लेखा जो का बेस्ट एकॉनमी में बेस्ट बॉलिंग स्ट्राइक यह मुझे आज तक ना समझ में आया इतना जरू समझ में आया कि कितनी बॉल पर कोई विकेट लेता है तो नाबे ने चौदा दस्ट लब एक ओवर में दस विकेट निकाले हैं स्ट्राइक रेट जो है वह आठ दस्ट लब पचास यानि कि आठ गेंद यानि कि नौ गेंद के अंदर विकेट निकाला है नीचे जो है मुर्गो का नाम है इन्होंने बीस दस्ट लब दो पांच ओवर में बीस दस्ट लब आठ तीन यानि कि बीस गेंद पर एक विकेट निकाला है जो कि थोड़ा नुकसान है तो यह इस तरह से हम स्टैट्स पूरी तरीके से समाप्त हम कर देते हैं इस टूनामेंट के लिए ह करते हैं हम डूमेस्टिक करिकेट की दर दो हजार एकिस में बहुत कुछ खेला गया है यह बहुत कुछ थीमेंड ले. यह जो कि हैं आएज़र इसमें आइशी स सी यू नाइनतीन यह नहीं नहीं ले सकती है इंटिया टॉर ऑफ न्यू जीड यह भी नहीं यह लेंगे. मुमेंटम वन डे कप जो की जून से लेकर के अपरेल तक खेला गया जैन से ये भी हम नहीं बताएंगे इंगलैंड लॉइन स्टोर आफ आस्टेलिया इसकी बात भी हम नहीं करेंगे इरानी कप जो है वो लास्ट येर खेला गया था इसके अलावा काउंटी चैंपिन्शिप डिविजन अपरेल से सितंबर के बीच शायद येस से हमको शुरुआत करनी चाहिए कि नहीं करनी चाहिए चलिए हम इसमें 2020 को हम अलविजा कह रहते हैं क्योंकि शेफिल्ड शील्ड है जो की चल रही जो की अक्टूबर से अपरेल तक की ती इसको भी हमें अलविजा कहना होगा अपलंकिट शील्ड जो अक्टूबर से अपरेल तक चलने वाली है मेरे ख squeals ये अपरेल तक चलेगी और इसके लावा शेफिल्ड शील्ड जो है वो भी अभी अपरेल कर चलेगी तो ये दो टूनामेंट से इन पर बात करनी है हमको बाब ब्लूम खतम हो चुकी है मैं आपको फाइनल्स बता देता हूँ फाइनल मैच ये फाइनल जो है वो समर सेट वर्सेस सेक्स के बीच खेला गया था सेक्स और ये मैच ड्रॉ रहा था अगर आपको इसकी पूरी डिटेल्स चाहिए तो आप कॉमेंट बताइए मैं बता देता हूँ मैं आपको सारे टूनामेंट से फाइनल्स करी देता हूँ आपके जो दो हजार बीस के हैं इससे पहले एक टूनामेंट कहला गया है मौمنटम वनडे कप इसकी फाइनल्स की बात मैं कर देता हूँ यह फाइनल जो है वो हो नहीं पाया वनडे मौمنटम कप यह लॉइनस बेने से खेला जाएगा है यह का अभी हो रहा है ये टूनिमेंट चल रहा है और ये शुरुआत इसकी हुई थी 31 जनवरी 2020 को उसके बाद ये बिचारा दुबिधाओं में पड़ गया इसका जो लास्ट मैच खेला गया है इस पर में मैं आपके नजर कर देता हूँ 14 मार्च को ये 15 मार्च को ये मैच खेला गया है और तो दुबारा ये कब शुरू हुआ है उस मैचेस से मैपको इनके मैचेस के बारे में बता देता हूँ तो 7 मार्च के बाद अब मैच जो खेला गया है 10 मार्च को भी मैच खेला गया इसके बाद 11 मार्च को खेला गया ये 2020 में खेले गए मैच है ये मैच पूरा नहीं हो रहा है आपको मैं बता दू 17 मार्च, 15 मार्च 2020 को मैच खेला गया था और उसके बाद ये मैच रुका पड़ा है अटका पड़ा है फाइनल जो है वो लॉइन्स का मैच होना है इसमें वारियर्स के साथ और ये मुझे डेट 2020 दिखा रहा है 18 मार्च जो की 2021 भी चल रहा है तो चलिए इस मैच को आगर से बढ़ते हैं इसमें हैं इंग्लैंड लॉइन्स इसकी बात नहीं करेंगे इरानी कप का फाइनल भी नहीं हो पाया पूरा टूनेमेंट है नहीं हो पाया यानी कब पिछली बार इसके बाद काउंटी चैंपिन्शिप की बात करते हैं एक मात्र इसका मैच खेला गया था 12 अप्रेल को जो की मैच खेला भी नहीं गया था इनफाट काउंटी चैंप्मेंशिप का एक दूसरा जूनमेंट वो भी नहीं हो पाया वेस्ट इंडीस टॉर अफ इंग्लेंड की बात नहीं करेंगे इंग्लेंड बॉब बूब मैंने बता दिया शेफल्ड शील्ड से हम सोच रहे हैं शुरुबात करते हैं शेफल्ड शील्ड जो है इसकी शुरुबात 10 अक्टूबर से हुई थी और ये चल रही है इसका फाइनल खिला जाएगा अप्रेयर में तो चलिए शुरुबात करते हैं इससे पहले आपको शेफल्ड शील्ड की टीमें बता देते हैं इसमें हैं South Australia, Western Australia, Queensland, Tasmania, New South Wales और Victoria तो सबसे पहले आपको South Australia बता देते हैं Tom Kepper है, Ferguson है, Hunt है, Jack Wetterfield है, Brad Davis है और McLennary है यह इनके पास बैट्वान है, जिसमें मुझे अभी एक एक आध नाम मैंने सुने हुए है Cooper का नाम सुना हुआ है, Hunt का भी नाम सुना हुआ है, Ferguson का सुना हुआ है Ferguson को तो हमने खेलते हुए भी देखा है, टूनामेंट्स में विकिट कीपर्स की बात करते हैं तो Nelson और Kerry है, Kerry नहीं केरी है Baller में वैस आगर है, इनको हम देखते हाएं Aston आगर ने तो कमाल किया ही, वैस आगर है, Pope है इसके अलावा Winter है, Cyrus है, Robins है, Richardson है, Ken Richardson इसके भार Worrell है और Grant है Worrell और Richardson को भी मैंने देखा है पिछले कुछ टूनामेंट्स में चलिए बात करते हैं अब वेस्टन आस्ट्रेलिया की मात दो बैट्समेन हैं नके पास और एक में है शॉन मार्श और यह के डेक्सी शॉट तो दोनों ही धाकर हैं क्रिस राइट है टर्णर है आगर है अस्टन आगर यह कमाल कर रहे हैं और यह कमाल है और केमरून ग्रीन ने भी कमाल किया है यॉर्ट स्ट्रियंड डुमेस्टिक धियान रखेगा विकट कीपर्स में इनके पास बैंक्रॉफ्ट है इगनिस है और वाइटर वाइट मैन है बॉलर्स में इनके पास जो है वो गैनौन है गैदरी है हार्डी है कैली है मूरी है और मूरी से लांस मौरिस और पारिस है और यह कोडी है और कॉर्णर है तो बॉलिंग कुछ खास नहीं नजर आ रही है तो अगले टींग की तरफ बढ़ते हैं जो की है कुइंस लैंड कुइंस लैंड के पास जो है उसमान खुआजा है कप्तान है इनका डॉमेस्टिक सीजन तो अच्छा नहीं राद देखते हैं यह टेस्ट में क्या कर पाएं जो से अपने आपको इस्टैबलिश किया है लास्ट सीजन इसके बाद नैसर है वेंडर मुथ हैं इसके अलावा मैक क्विन हैं इसके बारे में नहीं जानता मैं अब पियर्सन है और पैफर हैं यह दो डाई विकेट्स कीपर हैं हम लोग के लिए बॉलर्स में बात करें और ब् है और खुन मान है स्टिकीफी है सबसें हैं और होरेस नहीं फ्लॉरस हैं और डगट हैं और स्टेंड स्टेंड के हैं स्टेंड के कुछ नाम हैं इसमें नहीं चेहरे भी हैं बड़ यह एक सजी हुई नई टीम आपको देखने को मिलेगी तो तीन टीम में हो चुकी हैं बात करते हैं तसमानिया की इसमें बैट्समेंद जो है वो डॉलैन है सिल्क है जॉर्डन सिल्क कमाल कहिए इसके अलावा वाकीम है टिम वार्ड है वेबस्टर भी कमाल है इसके इलावा राइट है और जैवल है और लाउंडर के वल एक मात है इनके पास रिन बर्ड विकेट कीपर में इन के पास टिंपेन है, कफ्तान है, डॉरेंड है, मेग डेमॉट है और मैथ्यू वेड भी हैं इनके पास, बॉलर में है एंड्रूस, बेल, बर्ड जैक्सन बर्ड जी नाम सुना हुआ है और मैडरिफ जो की इस वक्त और स्टेजन टीटीटीव में खेल रहे हैं सबसे तेज गेन भी फेक है 151.2 की अच्छा डेब्यू हुआ है एलिस है पीटर सीडल भी है और फ्रीमान है और पाय क्रॉफ्ट भी है तो टीम बॉलिंग में अच्छी है इनके पास दो टीम बलती है बचती है न्यू साथ वेल्स इनके पास है जैक अडवर्ड्स सुना वा नाम है डगलस यूज भी सुना हुआ है निक लार्किन मैंने सुना वा नाम है मेरे लिए सुना हुआ है पीटर सन है इसके अलावा संगा यह तो खेल रहे हैं खेले भी हैं इसका नाम भी मैंने सुना हुआ है इस टीट्टी जो बिग बैश हु यह अच्छा खेलते हैं थोड़ा बीच में आते जाते रहते हैं इसके लावा स्लो वे हैं बालिंग में बात करें सैन अबॉर्ट की वही सैन अबॉर्ट है जिनकी जेंड से गायल हुए थे फिल हुज अगर में गलत नहीं है तु आप इसके लावा हैंडरी कॉनवे हैं अब कॉनवे देख सकते हैं आप यह न्यूजिलैंड से कैसे खेलने हैं हो सकता है न्यूजिलैंड और और स्ट्रेलिया को कुछ मिला जुना हो इसके अलावा यह मंगर बॉलर है यह वह आल राउंडर है बैट्समैन है यह दो भाई होंगे फिर कॉप लैंड है है नाथन लॉइन इस्टीम में है और मिचल स्टार्क है स्टीम में ट्री मैं है में संगा भी है एक तन्वीर संगा यह इनका मिनामन में सुना हुआ है जॉस हेजल वूड है और पैट कमिंस यह मतलब कमिंस भी आपके पास है स्टार्क भे आपके पास है ύसल वड पैट कास है यह नू साइट वेल्स तो वैसे जीच जाए जाएगी चलू ही बात करते हैं विक्तियो या या लास्टीम है हमारी ये ट्रैविस डीन है, बैक्समें के बेडित नाम सुना हुआ है पकोफ्सकी विगेट कीपर में इनके पास मैक गर्ट है मैथ्यू शॉर्ट है मर्फी है इनका नाम मैंने सुना हुआ है सादरλέंड का नाम सुना हुआ है विल्ल सादरलैंड यह सादरलैंड के बेटे हैं जो एक जमानिमे में वहां के बोर्ड के हैर रहा करते थैं इसके अलाभा मारियो हैं विकेट कीपर ने पास जो है सेबस को गॉच strang सेबस्कोंज हैं हैंट्स कॉब है इस तीम के और हारपर भी एन के पास कीपर बॉलर्स में है बोलैन्ड नाम मैं ने सुना हो है होलैंड और बोलैंड दोल्वेंड के पास है क्रॉन भी है इनके पास है तो चलिए फड़ा-फट से मैचे पर हम नजर डालते हैंdra प्लाइम्न का वक्त है इसी टूनामेंट को हम इस बार आप लोगों के सामने लेकर आएंगे शेफिल शील्ड और प्लंकेट शील्ड दो टीम दोनों ही जो है औस्टेलिया में खेली जाती है पहले बात करते हैं सबसे पहले मैच की दो मैच खेले गए थे यह अक्टूबर में खेले गए 74 रन की शांदर पार 156 बॉल में है आठ चोवेक शको के साथ और ये मैच डिमर्ट की है मैच डिमॉट की है एक्स्ट्र जो इनको ग्यारा मिले है टेस्स मैच में भी बॉलिंग की बात करेंगे तो 58 रन देकर के चार विकेट जो है तीन मेडिन फेक करके जो लिये हैं वो ब दूसरी इनिंग की क्वेंस लैंड की तो 529 पूरिटी माल आउट 156 ओवर खेले हैं हाइस्ट जो है इसमें मुझे नजर आ रहे हैं एक मातर 167 की पारी 230 बॉल में 174 दो चकों के साथ और लेमुशेंड की लेमुशेंड तो लेमुशेंड है नौर एंड एक्स्ट्रा के मिल खरी तो तस्मानिया 220 पर अलाउट हो गई 139 दो ओवर में हाइस्ट रन अगर आप इसमें जानना चाहते हैं तो वो मुझे नजर आ रहे हैं 56 की पारी 201 बॉल में 10 चौकों के साथ ये सिल्की है एक्स्ट्रास जो है इनको 15 मिले हैं बॉलिंग की अगर बात करेंगे तो 22 मेडिन 6-6 रन चार विकेट निकाले हैं सेपसन ने बात करेंगे अब अगले मैच की ये मैच इस तरीके से जो है वो एक इनिंग और 59 रन से जो है वो कुण्स लैंड ने जीत लिया अगले मैच की तरह बढ़ते हैं जो की वेस्टरन आस्ट्रेलिया और सौ्थ आस्ट्रेल किया है 129 ओवर में वेस्टन आस्ट्रेलिया ने वेस्टन आस्ट्रेलिया की तरफ से हाइस 153 की पारी है 142 बैसी बाल में 26 चौकर तीन चौकर के साथ इगनिस की और ये विकिट कीपर क्याप्टन है जहां तक नौट आउट भी रहे हैं बारान एक्स्ट्रा के मिले हैं बालिंग में अगर बात करें तो मुझे नजर आ रहे हैं पांच विकिट निकाले हैं 27 ओवर में मेडिन को ही नी 100 से यादर रन दिये हैं अब पॉप की बालिंग लॉइड पॉप सेकेंड इडिक यहां पर है साउथ ऑस्ट्रेलिया की 314 पर पूरी टीम खतम हो गई 114 ओवर में हाइस्ट मुझे 105 नजर आ रहे हैं 160 बाल में 134 तीन चकों के साथ और यह वेदर हार्ड की बाटिंग है दस रन धान के मिले हैं बालिंग की बात करेंगे तो 100 से यदा रन दिये हैं 33 सोवर में 8 में टूरी दूसरी इंस इनकी है इन्होंने बनाए 215 दो विकेट पर डिक्लेयर किया 45 ओवर में हाइस्ट 110 रन की पारी 111 बॉल में 1934 एक चकों के साथ शौन मार्श की पांच रन एक्स्ट्रा बॉलिंग की बात करें तो दो विकेट जो गिरे हैं सायर्स ने बात करते हैं आकरी साथ अस्ट्रेलिया 170 पर खताव 42 दस्ट्रावर में और इसमें हाइस्ट इसमें हाइस्ट इसमें हाइस्ट नजर आ रहे चोवलन की शानदार पारी कप्तानी 105 बॉल में पांच चोवल के साथ हेड की है ट्रेवस हेड की यह पारी है एक्स्ट्रा इनको मिले हैं पांच रन और इस तरीके से बॉलिंग की बात करते हैं तो कारेस कफिस सारे बॉलर्स जिन्होंने विकेट निकाले हैं और बैस्ट है पांच विकेट निकाले हैं अबेडिन 10 रन दे करके 100 से जाद शायद ओवर हैं तभी एक की स्ट्राइक रेट इनकी बन रही है दो विकेट निकाले हैं और जॉल पैरिस हैं जॉल पैरिस सो से जाद नहीं होंगे इनके की 82 ओवर ही फेके गए हैं ठीक है इस तरीके से ये मैच जो है वो विक्टोरिया के बीच विक्टोरिया नियू साथ वेंस ने पहले बैटिंग करी एक सो चार सो तिरालिस पर च्छे डिकलियर किया है एक सो तालिस ओवर खेल करके इसमें हाइस जो है वो मुझे 86 रंकी पारी नजर आ ली 273 बाल में बारा चौकों के साथ और ये स्लो वे की ह अच्छा तरीके से केला नौरन एक्स्ट्रा के मिनें बालिंग की बात करेंगे तो एक चालिस और वे साथ में देखर के दो विक्ट निकाले है अगर ने यह एस्टन है यह भी एस्टन एगर की बालिंग है बात करते हैं अब वेस्टन नॉस्ट्रेलिया की तो पांच सो पीच चौक्य और एक्स्ट्रा मिनें चातिस बहुत होते हैं नॉस्ट वेल्स की एक सो साथ रंक बे दो चौटिस ओवर में हैं यानी मैच बहुत जल्दी जीत लिया 48 संद की शांदर पारी है इसमें 79 बाल में 6,4 एक चकों के साथ कर्टिस की एक्स्ट्रा मिले हैं 9 बालिंग की बात करेंगे तो 2 बालर मुझे नजर आ रहे हैं तो मैं जो बेस्ट पकरड़ा हूँ वो है 9 और 3 मेडन 22 एक विकेट और ये कैमरून ग्रीन मुझे लग रहे हैं ये हैं गैनॉन इस तरीके से ये मैच जो है ड्रॉ हो जाता है यह मैच ड्रॉ हो गया अगला मैच भी ड्रॉ ही है साथ ऑस्ट्रेलिया विसे तरस्मानिया के बीच बट साथ ऑस्ट्रेलिया ने 195 बनाए है पूरी टिम आल आउट हुई है 82 दिशन वे चार ओवर में मतलब इतने कम रन के बाद भी अगर मैच ड्रॉ हो रहा है तो कहीं न कहीं कुछ एक तह जो पकड़नी पड़ेगी और उस ही मैं पकड़ूंगा 64 टरॉन बनाए है 64 बाल में 9 चौकों के साथ हैंडरी हैरी ने हाइस्ट एक्स्ट्रा ग्यारा मिले है बॉलिंग की बात करेंगे तो 12 ओवर एक मेडिन 26 रन और तीन विकेट निकाले हैं वेबस्टर ने नेक्स्ट तस्मानिया 493 रन आठ विकेट डिक्लेर ये पूरा मैच यही खा गए हाइस्ट पारी अगर मैं देखूं तो एक रन से मातर एक रन से बाजी मारी 122 रन की पारी 239 बाल में 17 चौकों के साथ और डॉरेंड की है ये दान में मिले है 33 रन बहुत ज़्यादा मिले है बात करेंगे बेस्ट बालिंग की तो है 29 बालिंग 17 में 27 रन तीन विकेट और ये है सायर्स की बालिंग लास्ट इनिंग 347 पर पांच इन्होंने भी बहुत खेला है 128 डिशनल एक ओवर खेले है एक्स हाइस्ट जो है 117 रन की पारी है 265 बालों में 23 चौकों के साथ कफ्तानी पारी हैड ने खेली है 21 रन इन्हें भी दान के मिले हैं बालिंग की बात करेंगी अगर हम तो नजर आते हैं मुझे दो बालर एकॉनमी के हिसाब से अगर मैं देखूं तो 29 बड़ चैमेलें 59 रन दो विकेट और ये है तीन मैच के ले गए है पहला ड्रा हुआ है वेस्टन आस्ट्रेलिया वेस्ट तस्मानिया के बीच वेस्टन आस्ट्रेलिया ने बनाए है 302 रन विकेट क्या पूरी टीम आल आउट 89 डिस्टन एक ओवर में 115 मुझे हाइस नजर आ रहे हैं और ये 115 है 242 बाल में 13 चकों के दो चकों के साथ शौन मार्स के शौन मार्स अच्छा डॉमेस्टिक सीजन इन्होंने जो हो किया है अपना 14 रन जो है वो एक्स्ट्रा के भी मिले हैं बालिंग की बात करेंगे तो 4 विकेट 2 मेडिन 76 रन ये हैं नाथन आलस की बालिंग बात करते हैं सेकंड इनिंग की तो वो थी 432 अन पर अल आउट 1823 तीन ओवर में हाईस्ट हाईस्ट मुझे सेंचरी तो कोई नजर नहीं आई है इसमें इसलिए मुझे 83 नजर आए हैं 98 नजर आए हैं 90 रन की हाईस्ट पारी है 220 बाल में 842 चकों के साथ और ये मैडिमोट की है एक बार फिर उन्हें ने कमाल की आइटीन के लिए 35 रन दान के मिले हैं बालिंग की तरफ बारत करते हैं तो एक मेडिन 94 रन पांच वोकिट और ये हैं लांस मॉरिस की शांदर बालिंग अगली है वेस्टन आस्ट्रेलिया ने भी तावर तोड बैटिंग की है 400 इन्हों ने भी बनाए 436 रन पांच वेकितिक नुक्साद में डिकलेयर की है पूरे 100 और में बहुत तेज़ खेला है हाईस रन की बात करेंगे तो बात आती है 14 रन से बाजी मारी है 118 रन 192 बाल में 13 चौकों के साथ और यह वाइट मैन की है एक्स्ट्रा में इनको मिले है 20 रन बालिंग की बात करेंगे तो मुझे नजर आ रहे है 21 और दो मेडिन दो विकेट निकालने वाले आलेस ग्रंद काफी दिये है मुझे पता नहीं करते लिए समझ नहीं आ रहा है कटा हुआ है लास्ट इनिंग तसमानियं 117 रन दो विकेट 48 ओवर यह मैच ड्रॉ हो गया इस वज़े से 57 रन की शांदर पारी है 143 बाल में 74 चकों के साथ वेड की कप्तानी पारी है तीन रंदान के मिले है बॉलिंग की बात करेंगे तो दो बॉलर है जिसमें से एक मुझे पकड़ना है तो वो है साथ ओवर एक मिलिन दस रन और एक विकेट और यह है कैली की बॉलिंग इस तरीके से एक मैच ड्रॉ हो जाता है दूसरा मैच भी ड्रॉ है यह मैच सौथ अस्टेलिया वर्स विक्टोरिया के वीच खेला गया मैच है इसके बाद हम एक आखरी मैच पर ही नज़र डाल पाएंगे सौथ अस्टेलिया ने बनाए है साथ और यह हंट की है एक्स्ट्रा मिले है यह से पाच रन बॉलिंग की बात होगी तो बॉलिंग में मुझे नज़र आ रहे है सोला ओवर आठ में दिन 26 रन तीन विक्ट और यह है विल सदर लैंड की बॉलिंग सेकेंड इनिंग विक्टोरिया पांच सो चौशट रन तीन विक्ट डिक्लियर वन थर्डिनाइन ओवर में हाई है से 255 रन 386 बॉलिंग साथ और यह विल पॉक्स पॉक्स की की बैटिंग केवल इतना ही नहीं 255 के साथ सा 239 की भी पारी एक खेली गई है इस बैच में जाने की इन दोनों ने मिलके पूरी बखियाँ खेले दी पंदरान एक्स्टा के वे मिले हैं बॉलिंग की बात करेंगे तो मुझे नजर आ रहे हैं एक मातर बॉलर जिन्होंना 285 बॉलिंग और एक विक्ट निकालने में हासिल वैस अगर नहीं है हासिल किया है आखरी इनिंग जो की हुई 384 आठ विकेट 160 ओवर माच इस तरीके से ड्रा हो गया क्यावनन के शांदर पारी 296 रन 20 चौके 296 बॉल एक से क्यावनन 20 चौकों के साथ कप्तानी पारी हैडने के लिए माच जो है वो ड्रा हो गया है एक्स्ट्राज जो मिले हैं 17 मिले हैं काफी जादा मिले हैं और बालिंग की बात करें तो मुझे दो नज़र आ रहे हैं 46 ओवर 16 मेडिन 96 रन और एक विकेट और ये हॉलैंड के हैं जी हाँ जी अगर इसमें बात करें बेस्ट बालिंग की तो ये एक विकेट क्यों सा हिसा नहीं बेस्ट बालिंग की सौरी माफ करेगा 37 ओवर 12 मेडिन 76 विकेट और ये स्कॉट बालेंड की शांदेर बालिंग है मैच ड्रॉ होता है इस तरीके से आखरी मैच आज के दिन का फिर हम अगली बार 8 नौमबर के मैचेस पर आप नजर करेंगे ये मैच है कुइन्स लैंड वेर्सन न्यू साउथ वेल्स के बीच के लागए मैच इसका रिजल्ट आया है मैच पर बाल करते हैं 298 रन अल आउट 97 दिसनल्ट दो ओवर में पूरी टीम हाइस्ट 117 203 बॉल 16 चौके और ये है लैंबुश शेन की एक फिर्फ शानदार पारी 22 रन एक्स्ट्रा के मिले है बालिंग की बात करेंगे तो मुझे नजर आ रहे हैं 24 ओवर 88 रन चार विकेट स्टार की बालिंग है स्टार की स्टार प्रॉ बालिंग है स्टार की न्यू साउथ वेल्स 283 पर आलाउट 281 ओवर में हाइस्ट रन में इसमें धून रहा हूँ जो मुझे दिख रहे हैं वो दिख रहे हैं 66 77 बाल 58 चौके तीन चकों के साथ बालिंग की बात करेंगे तो 233 में इसा होगा तो फिर क्या होगा में ऐसा हो जाता है हाइस्ट की बात नहीं करेंगे क्योंकि हाइस्ट में कुछ खास है नहीं बालिंग की बात करेंगे तो ये है 18 ओवर 12 मेंडन 17 और 5 विकेट और ये कॉप लैंड की बालिंग है लास्ट इनिंग और ये था की 206 बनाए है 5 विकेट 9 विकेट की नुकसान पे 78 देशम्बलो 3 ओवर में हाइस्ट मुझे नजर आ रहे हैं 52 रन की शांदार पारी जो की आई है 139 बाल में 6 चौकों की साथ और ये डैनिल स्लोवे की है 12 दान के मिले हैं बालिंग की बात करते हैं तो 29 ओवर 6 मिलें 74 रन 5 विकेट और ये माइकल सेपसन की बालिंग है जी हाँ जी और इस तरीके से ये माच एक विकेट से जीतने में न्यू सौथ विल्स कामयाब हुआ है टी ट्वेंटी की सीरिस अल्रेडी खतम हो चुकी है हम केवल बात करें हम डोमेस्टिक्स की तो डोमेस्टिक्स और पे हम अगली बार आपके साथ आएंगे कर दोपहर वापिस तीन वज़ रिपीट हो जाएगा सुन सकते हैं आप अपने दोस्तों आज पड़ोस वालों को फोन मिलाके कई रेड़ान पर शांदार से शो आता है सुना करें क्योंकि करोना गया नहीं है वैक्सीन लग रही है बट सबको नहीं लग रही है अभी कैटेग्राइज में लग रही है जब आप सबको लग जाएगी तब आप आराम से बाहर मास मेहन के घूमिएगा हो सकता करो ना फिर भी आपको पकड़ ले फिलाल लेडियों और शांदार से शो आते हैं उन्हें भी सुने जरूर सुने मैं निकलता हूँ मिलूँगा अगले संड़े फिर रात आठ बजे आपनों से स्पोर्ट्स की धेश सारी बाते करने की है तब तक ये बाबाई